देखो बच्चों, आज हमने बनाए हैं वेस्ट सामान से ये डब्बा। देखो कितना सुंदर हमारा बना है। तो अब इसको एक बार ट्राई करना तो बनता ही है। हमने किस चीज़ से बनाया, कैसे बनाया, तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपकी होस्ट और दोस्त संगीता, मेरे घर की रसोई में आपका स्वागत है। ये वीडियो भी मैं बच्चों के लिए ही लाई हूँ, जिनको आर्ट क्राफ्ट का शौक़ होता है, कुछ चीज़ें बनाने की कोशिश करते रहते हैं। तो मैं भी छोटी छोटी चीज़ें घर में कुछ पड़ा होता है तो उससे बनाने की कोशिश करती हूँ। उसी कोशिश में मेरा दूसरा वीडियो है बच्चों के लिए। ये मैंने डिस्पोज़ल ग्लास लिए, पेपर ग्लास। ये एक ग्लास को मैंने ये कलर कर लिया। ये मैंने एक्रेलिक कलर करा है, ये देखिए एक्रेलिक कलर करा है ये मैंने। और ये हर जगह मिल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती इनको मिलने में। अब ये ज़रा सूख जाता है, ये देखिए थोड़ा सा गीला है, तो हम इसको इस तरह से यहाँ से कट लगा लेंगे और फिर इसे कैंची से काट लेंगे हम। अगर आपके पास वाइट कलर के ग्लास हैं तो वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं। मेरे पास ये वाइट नहीं थे, मेरे पास ये प्रिंटेड ही थे, तो मैं इसी से बना के दिखा रही हूँ कि मैंने काट लिया इसको ऐसे। जो ये इसका ऊपर का हिस्सा उतरा है, हम इसको इसी पे लगाएंगे, ऐसे ही इस पे फिट करेंगे। हमें ग्लास को थोड़ा छोटा करना था और थोड़ी शेप देनी थी डिब्बे जैसी, इसलिए इसको हम फिनिश करके ये इसको इस तरह से इस पे चिपकाएंगे। देखिए ये बड़ा है तो इसको उतार के मैं काट लेती हूँ। पीस बड़ा है वो काट देंगे और बाकी हम इस पे इस तरह से स्टिक कर लेंगे। ये फिर इसकी फिनिशिंग कर लेंगे। देखो ये कहीं कहीं से ठीक से पूरा कट नहीं पाता है ना, गोल गोल, तो इसलिए इसकी ये इस तरह से फिनिशिंग कर लेंगे। हम इसको जो हमने पीस काटा है इसको हम ग्लू लगा के इस पे स्टिक कर लेंगे। एक गंदा पुराना कपड़ा अपने हाथ पास रखें जिससे अपने हाथों को पोंछते रहें। ये देखो इस तरह से। अब हम इसको सूखने देते हैं। तो ये मैंने दूसरे ग्लास का ऊपर का हिस्सा उतार लिया और ये मैंने लिया है, खाली डिब्बे हमारे पास होते हैं इस तरह के, इस तरह का मैंने ये डिब्बा लिया है। हम इसको खोल लेंगे। कोई भी वेस्ट पड़ा हो वो डिब्बा ले लो।
ज़रूरी नहीं है कि इस तरह का ही हो, कैसा भी डिब्बा हो गत्ते का, हल्का सा इसका ये थोड़ा सा मजबूत हो ये हिस्सा, बस ऐसा डिब्बा चाहिए हमें। इसको भी हम इस तरह से यहाँ से काट लेंगे, क्योंकि हमें इससे ढक्कन बनाना है अपने डिब्बे का। तो जितना हमें ढक्कन हमारा आ सके उतना बड़ा हम इसको रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा पीस जो है हम काट देंगे इसका। ये हमने गत्ता लिया है, देखो इस पे हम इसको पहले हम इसको ऐसे चिपकाएंगे और फिर हम इसमें नीचे इसके ऐसे लगा लेंगे, जिससे कि हमारा ये ढक्कन ठीक से बन जाए। ये देखो इसको हम, ये चिपक नहीं रहा है तो इसको मैं इस तरह से टेप से चिपका दूंगी। और तुम्हारे पास अगर वाइट वाली टेप होती है जो बच्चे तुम हो यूज़ करते हो आर्ट एंड क्राफ्ट में, वो टेप है तो बेस्ट, उसे लगाओ। मेरे पास तो नहीं थी तो मैं ये सेलो टेप से ही काम चला रही हूँ। ये देखो इस तरह से इसको मैं, देखो ये मैंने इक्वल कर लिया और अब हम इसको चिपका लेते हैं। ग्लू लगाएंगे। अब इस पे भी हम ग्लू लगा लेंगे और सूखने देंगे। और इतने ये हमारा सेट हो रहा है। मैं दूसरा ग्लास लेते हैं और इसकी मैं ये जो ऊपर का हिस्सा है बस ये काटूंगी। ये हमें इसकी केवल ये कैप उतारनी है, ये वाली, ये वाली देखो ये है। और इसमें हम इस तरह से कट्स लगाएंगे, ये देखो बिल्कुल पतले पतले इसी तरह से। और हमें नीचे तक नहीं लगाने हैं, देखो बिल्कुल नीचे तक नहीं लगाए मैंने, थोड़ा सा ये जो हिस्सा है ये मैंने छोड़ दिया है। देखो इसको हम इस तरह से खोलेंगे सारे को और इसमें गम लगा लेंगे अंदर। और जो हमने ये ग्लास बनाया है, काट के बनाया था, इसको हम इसके अंदर स्टिक कर देंगे इस तरह से। देखो अगर आपके पास वाइट ग्लास है तो अंदर वाला कलरफुल बनाओ किसी भी कलर का, और बाहर का रखो वाइट, जिससे कि बहुत अच्छी लुक आती है। अब हम इसको भी सेट होने देते हैं और फिर हम इसको आगे का काम करेंगे इस पर। ये देखो इसको हम अच्छे से सेट होने देंगे इस पर, जिससे कि ये निकले नहीं बाहर। और अब हम ये हिस्सा जो है इस पर ग्लू लगाएंगे अच्छे से। और जो हमने ये पीसेस कट करे हैं इनको हम इस तरह से इस पर चिपकाएंगे। ये थोड़ा पेशेंस वाला काम है, लेकिन बन के बहुत सुंदर लगता है। इस तरह से इसको हम चिपकाएंगे। कलर दिखते सारे, इस कोई भी कलर करते हम, और बाहर का हिस्सा जो ये हम कलरफुल से बना रहे हैं आप, ये हम वाइट बनाते तो बहुत सुंदर लुक आती। अब हम इसको इस तरह से इस सारे ये स्टिक कर देंगे इसमें बिल्कुल, और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखो मैंने ये मेरा ग्लास चिपक नहीं रहा था तो मैंने इसमें वेट रख दिया और अब हमारा ग्लास चिपक गया अच्छे से, ये देखो। और ये मैंने साइडों से, ये देखो, ये साइडों से मैंने आपको बताया था ना, ये घबराने की कोई बात नहीं, धीरे धीरे करो, सब हो जाता है बड़े आराम से। ये देखो ये ढक्कन बनाया हमने जो, ये देखो इसको भी पेंट करेंगे और अच्छे से सजाएंगे। चाहो तो इस पे तुम कोई मोतियों का कोई चेन लगा सकते हो, कुछ भी लगा सकते हो। मैं तो इसी को पेंट करके यही लगा दूंगी इस पर, रेड कलर का सर्कल बना के। देखो इस तरह से इसे चिपका दूंगी और रेड कलर का सर्कल बना दूंगी। ये देखो जो एक्स्ट्रा है उसको काट दूंगी और ये सारा रेड कलर का पेंट कर दूंगी। फिनिशिंग करने के लिए जो हमने ये देखो ये कोने निकल रहे हैं, ये सब काटने हैं, ये छोड़ने नहीं है मेरी तरह, इनको सबको काटना है, बिल्कुल फिनिश करना है इनको हमने। फिनिशिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, देखो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए। ये नहीं कि जैसे मैं छोड़ मैंने छोड़ दिया है, मैं करूँगी फिनिशिंग लेकिन थोड़ा मेरे को टाइम लगता है छोटे बच्चों की तरह। देखो तो बच्चों ये मैंने ये नीचे से भी इसको रेड पेंट कर दिया और ये किनारी भी इसकी रेड पेंट कर दी। अगर आपके को सजाना है तो आप इस पर नग वग कुछ भी लगा सकते हो, मुझे सिंपल रखना था। ये देखो मैंने इस तरह कर दिया और हमने ये ढक्कन बनाया है, इसको भी हम इसमें लगा देंगे। ये देखो इस तरह से। ये हिस्सा मैंने पेंट नहीं करा, चाहो तो पेंट कर सकते हो क्योंकि ये अंदर चला जाएगा बिल्कुल। ढक्कन हम लगाएंगे जब ये हिस्सा बिल्कुल देखो ऐसे अंदर चला जाएगा। और इस पे हम लगा देंगे। आपके पास कोई मोती हो, कोई चीज़ हो, वो लगा दो जो ढक्कन को इस तरह से उठा के, इसे मैं अभी चिपका देती हूँ और जिससे हम ढक्कन को उठा सकें। हमारा डिब्बा बिल्कुल तैयार है। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है, कितना सुंदर। अगर ये आपके पास वाइट ग्लास हो तो अंदर का ये आप कलर करिए और ये बाहर का हिस्सा वाइट रखिए, बहुत ही सुंदर लगता है। मेरे पास नहीं था वाइट ग्लास, मैंने ये देखो इसी से बना दिया। और इसमें अब तुम अपनी कोई भी चीज़ें रख सकते हो, इस तरह की चीज़ें देखो ये रख दी, सब चीज़ें आ जाती हैं इसमें।
बड़े आराम से देखो। और अपनी ड्रेसिंग टेबल पे, अपने रूम में कहीं भी रख सकते हो। और इसका ये ढक्कन इस तरह से लगा दो इस पर। अब इसके हैंडल के लिए ये हम इस पर गम लगाएंगे और इस पर अपना ये चिपका देंगे। इसे सेट होने के लिए टाइम चाहिए थोड़ा सा, ये ठीक से सेट हो जाता है। मैं फिर दिखाती हूँ। ये देखो सूख जाए, ये देखो हमारा डिब्बा कितना अच्छा लग रहा है, ये देखो। और हमने कोई इसमें बाज़ार से कोई चीज़ नहीं खरीदी, बची खुची चीज़ें थी, उसी से हमने इसको बना लिया। ये देखो चीज़ों को बच्चे भी बना सकते हैं और स्कूल में आर्ट एंड क्राफ्ट में बच्चों को ज़रूरत पड़ती है चीज़ों की, तो ये सिंपल सा आइडिया है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी ज़रूर करें। ये देखिए, ये इसका मैंने ढक्कन बनाया है, ये इसमें लगा देती हूँ। Thank you.